मैं हूं रुपेश कुमार मिश्र और आप सभी का मैं स्वागत करता हूं Brainstorm Ed के प्यारे यूट्यूब चैनल पे। देखिए, आज की वीडियो में हम लोग जो बात करेंगे, रेखा पब्लिकेशन द्वारा जारी किया गया Guess Question, खासकर Lnmu में जो बीएससी पार्ट वन के छात्र हैं जिनका Chemistry Honours होगा, उसका पेपर वन का हम लोग Guess Question देखेंगे जो 2023 परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है। आप लोग पुस्तक से पढ़ रहे हो, गेस पेपर भी पढ़ते हो, लेकिन क्या पढ़ना है सिलेबस के अकॉर्डिंग और क्या नहीं पढ़ना है ये हमें जानना है, ठीक है। ये नहीं है कि अब हम लोग पूरा पढ़ने के लिए निकल जाएंगे, इंटायर पढ़ेंगे तो उतना टाइम हमारे पास है नहीं। और अप्रैल के महीने में यूनिवर्सिटी के द्वारा कैलेंडर जो जारी किया गया उसमें डेट बताया जा रहा है कि अप्रैल से पार्ट वन का परीक्षा प्रारंभ कर दिया जाएगा। तो उसके अकॉर्डिंग कम समय में क्वेश्चन तैयार करने के लिए हम लोग कुछ Guess Question देखेंगे। और ये जो Guess Question रेखा पब्लिकेशन के द्वारा बनाया गया है, हर साल बनाया जाता है ये, और इसी के अकॉर्डिंग 80% क्वेश्चन यहाँ से आपका आएगा। और I think 80% अगर मैच कर गया तो काफ़ी है, 100 का तो कोई गारंटी आपको देगा नहीं। चलिए, तो हम लोग यही बात करेंगे आज के वीडियो में। लेकिन उससे पहले जो लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर बगल में बेल आइकन है प्रेस करेंगे। साथ में आप टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन करोगे, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया। टेलीग्राम ग्रुप पर यूट्यूब वीडियो का लिंक, यूनिवर्सिटी का अपडेट, नोट्स मटेरियल सब कुछ भेजा जाता है, तो वहाँ आपको ज्वाइन कर लेना है। हम लोग स्टार्ट करते हैं और पेपर वन Chemistry Honours वाले जो हैं वो ध्यान देंगे, फिर बाद में हम लोग इसका पेपर टू भी देखेंगे, लेकिन पहले पेपर वन कंप्लीट करना है। वीडियो को शॉर्ट टर्म में हम लोग समाप्त करने का प्रयास करें। देखो, पहला क्वेश्चन जो एक्सप्लेन द फॉलोइंग में दिया गया है, अगर हम लोग सिलेबस मतलब पैटर्न का बात करें तो 75 मार्क्स का आपका पेपर वन का एग्जाम होगा Chemistry का, और पेपर टू भी 75 का, बाकी बचा 50 का तो वो होगा हमारा प्रैक्टिकल, ठीक है। तो 200 का ऑनर्स पेपर होता है ना, तो 50 का हो गया प्रैक्टिकल। तो 75 में आपका जो शॉर्ट क्वेश्चन होता है वो तीन सॉल्व करना है, 5 मल्टीप्लाई 3 मतलब कि तीन क्वेश्चन, एक क्वेश्चन 5 मार्क्स का, ठीक है। तो तीन क्वेश्चन 15 मार्क्स। और इसी तरह अगर लॉन्ग का बात करें तो 15 मार्क का एक क्वेश्चन होता है मार्क्स का, तो 15 मल्टीप्लाई 4 तो 60, और 60 और 15 को हम ऐड कर देंगे तो हमारा हो गया रिजल्ट 75। चार क्वेश्चन जिसमें से दो, दो क्वेश्चन ग्रुप ए से और दो क्वेश्चन ग्रुप बी से, बस। और दिया हुआ क्वेश्चन चार चार रहेगा, उसमें से दो दो बनाना है, दोनों ग्रुप्स मैंडेटरी है, और ये तो कंपलसरी है ये शॉर्ट क्वेश्चन बनाना। चलिए, फिलहाल जिनको नहीं मालूम था उनके लिए एक अतिरिक्त जानकारी मैंने यहाँ से प्रदान करवा दिया। This is the first question actually जो दिया गया है, देखो जिसके आगे वीवीए है वही तैयार करना है, लेकिन बाकी और भी अगर आपको तैयार करना हो तो आप कर सकते हैं, मैं दिखा देता हूँ। देखो, Van der Waals constant A is the measure of cohesive force, ये पहला क्वेश्चन आपको तैयार करना है। अगर आपको इसका आंसर चाहिए तो आप लोग रेखा पब्लिकेशन का गेस पेपर खरीद लो, किसी दूसरे गेस पेपर में मत देखना, नहीं मिलेगा। और 9 नंबर पेज में जाके ढूंढना, एग्जैक्ट इसका आंसर मिल जाएगा। याद कर लेना, रट जाओ उसको, या अगर आप पुस्तक पढ़ रहे हो तो खुद से इसका नोट्स बना लो और बाद में एक बार गेस पेपर को देख लेना रिवीजन के लिए, ठीक है।
नोट्स पढ़ो और बाद में गेस पेपर देखना। अभी लेकिन पहले कोशिश करना है नोट्स ही बनाने का, अगर टाइम आपके पास में एनफ है तो। अगर डेली आप दो तीन घंटा चार घंटा समय देते हो ऑनर्स पे तो। Kinetic energy of one mole mole of an ideal gas is three by two R T, ये भी वीवीआई है। और compressibility factor of van der Waals gas का बात करें तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि इसके आगे में वीवीआई वाला जो साइन है वो मेंशन कहीं ना कहीं नहीं किया गया। And the fourth question this is not important, पांचवा भी इंपॉर्टेंट नहीं है। और छठा जो है N A C L has F C C structure, ये छठा इंपॉर्टेंट है तो इसको पढ़ लेना है। और इसके आगे मैं आपका यहाँ पे मैं इरेज कर दे रहा हूँ, हाँ देखो इलेवन नंबर पेज में इसका आंसर मिल जाएगा। इसी तरह देखो lyophilic colloids are more stable than lyophobic colloids, that is VVI, and you will find it on the page number twelve. Only some microscopic particles obey de Broglie hypothesis, ठीक है। Gold number is the measure of stability of colloids, important नहीं है, चाहो तो आप पढ़ सकते हो जानकारी के लिए, लेकिन इंपॉर्टेंट ये है तो बारह नंबर पेज में मिलेगा। चलिए आगे देखते हैं। Next is the ideal gases do not show Joule Thomson effect, ये भी इंपॉर्टेंट है। Next is that your N H three molecule is pyramidal in shape, ये कारण पूछेगा क्यों ऐसा पूछता है। H F is liquid while H C L is gas, V B है। C H four is tetrahedral in shape while H two O is angular in shape, why, यहाँ पे लगा देगा वाई, ऐसा क्यों होता है, तो you have to give the proper reason. एक पेज में इसका आंसर लिखना आप, मिनिमम एक पेज कम से कम शॉर्ट क्वेश्चन के लिए लिख होना चाहिए। देखो carbon tetrachloride is non polar, आपको ये शो करना है, वीवीआई ये भी और फिफ्टीन नंबर में इसका आंसर मिलेगा। Oxygen is paramagnetic, H two O is liquid but H two O is H two S is get gas at room temperature, ये इंटरमीडिएट की परीक्षा में भी पूछा जाता है क्वेश्चन, देखिए, और आपका ग्रेजुएशन पार्ट वन में भी दिया हुआ। C H four is tetrahedral and N H three is pyramidal in shape, ये भी वी आई है। एंड इधर आपका बाकी क्वेश्चन नहीं करना है। आठ से दस क्वेश्चन इधर हो गया लगभग। ये मेरा यूट्यूब चैनल का यहाँ पे मेंशन किया गया है रेखा प्रकाशन के द्वारा, इनको बहुत बहुत धन्यवाद इस चीज़ के लिए, साधुवाद। आप लोगों में से जो लोग चैनल पे नए हैं इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। देखिए मेरा नाम लिख दिया गया, चलिए अच्छी बात है। फिलहाल ये दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं। अब हम लोग ग्रुप ए पर बात करते हैं। ग्रुप ए मतलब फिजिकल केमिस्ट्री, और ये कितना होगा पंद्रह गुने दो, इस ग्रुप से दो क्वेश्चन आपको सॉल्व करना होगा एग्जाम में, जो कि थर्टी मार्क्स का होगा, ठीक। अभी मैंने ऊपर भी बताया था। देखो पहला है गैसियस स्टेट से, इसमें पहला क्वेश्चन आपको explain two major defects in postulates of kinetic theory of gas, ये वीवीआई में दिया गया है, तो एक क्वेश्चन ये हो गया। Explain the physical significance of van der Waals gas, ये भी है। Establish the relationship of critical constant with van der Waals constant, पांचवा नंबर भी हो गया। छठा नंबर भी इंपॉर्टेंट है, state and explain the law of corresponding states and derive reduced equation of state from van der Waals equation, छठा क्वेश्चन। और छब्बीस नंबर पेज में इसको आप ढूंढ लोगे रेखा में।
अभी रेखा गेस पेपर मार्केट में सबसे अच्छा है, सस्ते रेट में, कम रेट में आपको जो बोलते हैं ना, जो एक अच्छा गेस पेपर मिल रहा है और साथ में ऑब्जेक्टिव जो सब्सिडियरी आपका विषय होगा वो फ्री मिल जाएगा आपको ऑनर्स पेपर के साथ में। तो आप अपने नज़दीकी मार्केट से जाके खरीद लो, ठीक है ना, क्योंकि इस बार से इनका जो काफ़ी कहने का मतलब पहले जो त्रुटियां मिलती थी सब्सिडियरी पेपर में ऑब्जेक्टिव में, वो आपको नहीं मिलेगा। ए बी सी डी होता है ना, मिस्टेक से बी ऑप्शन है तो ए लिख दिया, सी ऑप्शन है मिसप्रिंट की वजह से डी लिख दिया, तो उसको सुधार करके अब वापस से जो रियलिटी होता है रेखा प्रकाशन ने वो अपना दिखाया है, इसीलिए उन्हीं के द्वारा ये क्वेश्चन सेट किया गया, बहुत बेहतर है। राइट शॉर्ट नोट्स, चारों पे लिखना है आपको नोट्स, तो इसको आप देख लोगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next next is the solid state part and that is write down the crystal structure of NaCl, what is its ionic radius ratio and coordination number. This is the also VVI section. और इसके बाद चौथा का distinguish between amorphous and crystalline solid and calculate the number of atoms in primitive BCC and FCC unit cell. सैंतीस और अड़तीस नंबर पेज में इसका आंसर है। Next is your define coordination number and radius ratio and limiting ratio, ये भी भी है। और explain the following, not important, cross कर रहा हूं मैं इसको। Write short notes on unit cell, unit cell हो गया एक आपका, सेकेंड हो गया आपका space lattice, space lattice, third का बात करें तो crystal structure of NaCl, NaCl and KCl। देखो इसी तरह लिखा हुआ है एक दो तीन चार और एक्सरे डिफ्रैक्शन ऑफ क्रिस्टल। अब आते हैं कोलॉइडल। कोलॉइडल में differentiate between the true colloidal and suspension solution भी भी है। Explain coagulation of colloids and Hardy Schulze law, ये भी इंपॉर्टेंट है। Differentiate between lyophilic and lyophobic colloids. उसके बाद तीसरे नंबर क्वेश्चन को हम लोग क्रॉस कर रहे हैं, एक्सप्लेन गोल्ड नंबर। देखो गोल्ड नंबर पे क्वेश्चन पूछा जाता है, तो गोल्ड नंबर प्लस रिलेशन उसका, gold number plus relation with stability of colloids. And write short notes on gold number, Tyndall effect, electrophoresis, next is electrokinetic phenomena and dialysis. Gel peptization emulsion नहीं करना है, अगर आपको करना हो तो एक्स्ट्रा आप कर सकते हैं, लेकिन वीवीआई उतना नहीं करना है। वीवीआई के लिए बस एक दो तीन चार और पाँच क्वेश्चन। ग्रुप बी में आते हैं, देखिए ग्रुप बी में explain the difference between orbit and orbital दिया गया सिक्सटी में। State and explain Heisenberg uncertainty principle, explain its significance, ये भी वीवीआई है सिक्सटी वन में। Sketch shape of S P and D orbitals, locate nodal planes, ये भी वीवीआई है। And discuss Pauli's exclusion principle and Aufbau principle seventy one. Periodic properties में ये वाला question, ascertain the position of element in PT, एक क्वेश्चन इस पे पूछेगा। और explain the variation of IP, ionization potential, atomic radii, radii, electron affinity and electronegativity of elements in group and periodic period in periodic table.
Next is that your six number question electronic configuration लिखने के लिए बोल रहा है, यहाँ पे डाटा दिया हुआ इसको आप लोग otherwise you can take it screenshot for better convenience. Write short notes on diagonal relationship. Chemical bonding पर आते हैं, there is no any important question from chemical bonding side. S block से देखें तो how S two O two can be prepared in the laboratory, write down the structure of S two, this is very important option इसका ए वाला। और पी ब्लॉक से एक क्वेश्चन है, discuss the structure of diboron and borazine. और एक ये है, give a brief account of charcoal separation method to isolate different inert gases from the inert gas mixture. उसके बाद इधर write down the shape structure and hybridization of X E F two, X E F four and X E F six. और write not short notes on borax bead test, red lead, white lead, borons, silicons and compounds of xenon. Air pollution and soap पे आते हैं, सब अलग अलग कर दिया गया है ताकि समझने में ज़्यादा आसानी हो। Write short notes on air pollution and its control, air pollutants. Next is that, यहाँ पे और कुछ है क्या? बस यहाँ पे आके आपका इस छठे वाले सेक्शन पे आके आके आपका Guess Question का सीरीज खत्म होता है पेपर वन का। इतना क्वेश्चन आप तैयार करो, वीडियो को नहीं समझ आया होगा दोबारा देखो, स्क्रीनशॉट लो, फिर अपना नोट्स और याद करना प्रारंभ करो। आशा कर रहा हूँ आपको हर एक पॉइंट यहाँ क्रिस्टल क्लियर होगा। और ये मैं बता दूँ, ये आपका 2022 का क्वेश्चन है जो 2022 की परीक्षा में पूछा गया, तो ये तो आपके पास क्वेश्चन बैंक होगा, उसमें आप देख सकते हो। तो हर एक पॉइंट यहाँ से आपको क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए। वीडियो अच्छा लगा तो दूसरे लोगों तक भी इसको शेयर करें। तो इसी नोट के साथ ये है वीडियो का end. Thank you for listening and as always God bless you all.